पेड़ देखा गया है और उस पर पेड़ों पर और पत्तों पे भी राम राम लिखे आ रहे हैं। लोग अचंभित हैं। बानर, भालू, गिद्ध, जटायु सारे आ रहे हैं। तो ये तो तीन सौ फीट की दीपक बनाया गया है। दस हज़ार लीटर सरसों के तेल और सवा कुंटल बाती का दीपक जलेगा तपस्वी छावनी में। सबसे बड़ी हम अपने आप को कृतार्थ मांग रहे हैं, उस यूपी के उस भूमि में हमारा जन्म हुआ है। ये बड़ी सौभाग्य की बात। जिस पर विजय न पाया उसका नाम ही अयोध्या है।
News Haryana 24 देखने वाले सारे दर्शकों को राम राम भाई। फिलहाल जो है अयोध्या में श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा के दौरान जो है काफ़ी बड़े बड़े ऐसे चमत्कार देखने को मिल रहे हैं कि 108 फीट अगर लंबी अगरबत्ती जो है अयोध्या के अंदर पहुंच गई है। घंटे की बात करें तो काफ़ी बड़ा कई टन का जो है घंटा अयोध्या में श्री राम के आने से जो है वहाँ पर भेजा गया है और दिए भी बहुत बड़े बड़े पहुँच भेजे गए हैं अयोध्या के अंदर जो है। पूरा देश भारतवर्ष जो है अयोध्या ही नहीं जो पूरा भारतवर्ष जो है श्री राम के नारे लगाने लग रहा है। तो इसी दौरान जो है हम यहाँ पे पहुँचे श्री राम मंदिर में। तो महाराज जी एक बार
जय जय श्री राम। न्यूज़ ट्वेंटी फोर का सबसे पहले तो हम बहुत बहुत स्वागत केदारनाथ शास्त्री, श्री धाम अयोध्या। तो 500 वर्षों के इंतजार के बाद ये घड़ी देखने का हम लोगों का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। हमारे पूर्वज कई इस घड़ी का इंतजार करते करते और अपने प्रभु के धाम में चले गए, लेकिन हम लोगों की बड़ी सौभाग्य की बात है कि इस घड़ी की देखने का सुअवसर प्राप्त हुआ है और हम भी अपने मंदिर में ग्यारह सौ दीवों का शाम को जलाएंगे, पटाखे का प्रोग्राम है और 21 तारीख को अखंड रामायण का पाठ है और भजन कीर्तन है, हवन है और राम की झांकी निकलवा करके विचार बन रहा है कि पूरे गांव का नगर भ्रमण और खुशियाँ एक किस्म से मान के चलिए कि दूसरी दिवाली मनाएंगे, इस किस्म से यहाँ मनाया जाएगा। और अयोध्या की बात किया जाए तो अयोध्या की तो महिमा ही निराली है। अयोध्या के नाम ही ऐसा पड़ा कि किसी भी आततायी का जिस पर विजय न पाया उसका नाम ही अयोध्या है। क्योंकि रावण जा रावण था, तीनों त्रिलोक का विजेता कहा जाता था कि रावण है, लेकिन रावण ने अयोध्या पर कभी विजय नहीं पाया, इसलिए उसका नाम अयोध्या है। और अयोध्या प्रभु राम श्री राम की नगरी है और सरजू मैया के पावन पवित्र स्थल पर अयोध्या बसी हुई है। और राम की तो महिमा निराली है। और अयोध्या में तपस्वी छावनी परम कृष्ण रामकृष्ण परमहंस महाराज जी के यहाँ तो इस बार 300 फीट की दीपक बनाया गया है। दस हज़ार लीटर सरसों के तेल और सवा कुंटल बाती का दीपक जलेगा तपस्वी छावनी में रामकृष्ण परमहंस के यहाँ। और 108 फुट की तो दो अगरबत्ती बनाई गई है जो अहमदाबाद से आई है। और इसके बाद अभी मैं न्यूज़ देख रहा था, उस न्यूज़ में लग रहा है कि अयोध्या के पेड़ पत्तों पे भी राम राम लिखे जा लिखे मिल रहे हैं। पेड़ के पत्तों पे भी, हाँ पेड़ देखा गया है और उस पे पेड़ों पर और पत्तों पे भी राम राम लिखे आ रहे हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, पेड़ पेड़ भी देखा गया वहाँ पर।
लोग अचंभित हैं। बानर, भालू, गिद्ध, जटायु सारे आ रहे हैं। तो ये तो बहुत सौभाग्य की बात है। इस घड़ी देखने के लिए इसकी तो व्याख्या करने कहते हैं भगवान की कृपा है, उनकी महिमा निराली है, उनकी हम क्या व्याख्या करते हैं कि जो भी है तो प्रभु की ही लीला है और जो भी हो रहा है ये प्रभु की लीला के कारण ही हो रहा है। इतने वर्ष वनवास के बाद हम तो समझते हैं कि 500 वर्षों का वनवास था, भगवान टेंट में थे, क्योंकि टेंट बदलने के लिए भी कोर्ट से परमिशन लेना पड़ता था।
को टेंट को बदलने के लिए परमिशन लेना पड़ता था। जब हम लोग अयोध्या जाते थे और वो चारों तरफ से जाली लगी हुई थी, उसमें जाते थे तो एक रोना आता था कि हम महलों में रह रहे हैं, भगवान की कृपा से मकान में रह रहे हैं और हमारे प्रभु इस टेंट में बैठे हुए हैं। और टेंट में भी ऐसे कि धूप निकले तो बीच से फटा हुआ सीधा प्रकाश सूर्य का उस पर पड़ता था। तो ये आज हुआ है फटा हुआ टेंट, उसके लिए कोर्ट जाओ, कोर्ट के चक्कर काटो, उसमें भी नाना प्रकार के राजनीतिक दलों ने, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा कि इस पार्टी ने या इस पार्टी ने, लेकिन नाना प्रकार की अटकलें लगा करके अपनी अपनी सभी पार्टी या कोई भी हो, लेकिन यह है प्रभु की लीला हुई। और सन 2024 में 22 जनवरी को प्रभु अपने घर में प्रवेश कर रहे हैं। तो हम तो यही कहेंगे सभी देशवासी खुशहाली से रहें और प्रभु की कृपा बरसेगी। अभी तो शुरुआत है, आगे क्या होगा, अभी तो अयोध्या है, फिर बाकी मथुरा और काशी भी बाकी है। सारी नगरी एक एक करके आ रहे हैं प्रभु, तो अब आस जग गई है। अभी तक तो आस ही नहीं था कि अयोध्या बन के राम की नगरी बन के कंप्लीट होगी, लेकिन अब तो आस जग गई है। कहते हैं कि अभी तो पिक्चर शुरू हुई है, अभी बाकी पिक्चर बाकी है। अब अयोध्या के बाद काशी, काशी के बाद सीधे मथुरा आ जाएंगे, क्योंकि यूपी हमारी देवभूमि है। और सबसे बड़ी हम अपने आप को कृतार्थ मांग रहे हैं, उस यूपी के उस भूमि में हमारा जन्म हुआ है, ये बड़ी सौभाग्य की बात है।
और सौभाग्य तो ये भी बहुत बड़ा है महाराज जी कि हमारे जीवन में जो है ऐसा
सुअवसर देखने का सुअवसर मिला है हमारे जीवन में। ये देखना, हम तो समझ लो कहते हैं ना कि भगवान जब ने लीला किया था तो कहते हैं जितने मनुष्य थे, जितने पेड़ पौधे थे और सब कुछ आकर के यहाँ कहते हैं देवता स्वयं करते थे। भगवान ने स्वयं ब्राह्मणों की पूजा की है, क्योंकि सभी वर्णों में मनुष्य संहिता में कहते हैं ना कि सभी वर्ण तो मनुष्य हैं, लेकिन ब्राह्मणों, ब्राह्मण स्वयं देवता है। नमो ब्रह्मण्य देवाय गो ब्राह्मण हिताय जा जगत हिताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। भगवान ने स्वयं अपना स्वरूप बताया है, देवता ही ब्राह्मणों को पूजे हैं। तो यह है कि उस मिट्टी में हम लोगों का जन्म हुआ है और भगवान की सेवा कर रहे हैं। और बाकी प्रभु की हमसे यही कामना करते हैं कि सबके ऊपर आशीर्वाद बना रहे ऐसे। और ये मंगल भवन अमंगल हारी द्रभु सुदशरथ अजिर बिहारी, भगवान की कृपा है और भगवान की कृपा से बहुत जल्दी राम राज कायम हो जाएगा चाहेंगे, क्योंकि राम का राज्य होना चाहिए, इसमें कुछ नहीं। हिंदू राज्य, ये हिंदू राज्य में सब आ गए, हिंदू कोई वो नहीं है। ब्राह्मण एक वर्ण चार हैं, लेकिन हिंदू क्या है, हिंदू राज्य में, हिंदू राष्ट्र में सभी आगे, साखंड भारत आ गया। ये तो वर्ण तो चार है, ब्राह्मण के कहते हैं ना चार वेद हैं, भगवान विष्णु के चार हाथ हैं और अर्थ धर्म काम मोक्ष। तो कहते हैं ना कि ये चारों वर्ण भगवान विष्णु के चारों हाथ हैं। इसीलिए जब पिता बच्चे की उंगली पकड़ता है तो बच्चे को हाथ पकड़ा के ले चलता है, और जब माँ अष्टभुजी माँ दुर्गा आई है तो आठ भुजा लेके आई हैं। तो इसलिए ये चारों वर्ण उन्होंने कुछ नहीं कहा है, खून सबका एक है। ये तो यहाँ आकर के ये वैश्य हैं, ये क्षत्रिय हैं, ये बनिए हैं, ये शूद्र हैं, ये यहाँ हुआ है, लेकिन हम माना जाए तो सब हम एक इंसान हैं।
और सभी मनुष्यों में ब्राह्मणों को श्रेष्ठ बताया गया और भगवान ने स्वयं पूजा किया है। तो इसलिए प्रभु की कृपा भयो सब बाती, प्रभु की कृपा है, संतों के दर्शन हो रहे हैं और प्रभु की कृपा के बिना कुछ नहीं हो सकता है।
हम एक बात ये भी कह सकते हैं कि भाई जैसे श्री राम का जो है सीता मैया को जब वहाँ से लेके आए थे रावण के पास से, जैसे जी जब विजय पाकर जो है अपने अयोध्या में लौटे थे वो दिन आया था, तो कहीं ना कहीं हम ये भी कह सकते हैं कि वही दिन वापिस आया है।
सेम वही दिन वापस आया है, उसमें किसी प्रकार की कमी नहीं। सीता मैया को कैसे हैं कि सीता मैया तो रावण के पास गई नहीं थी। पहले तो यह है, भगवान राम तो लीला करने लगे, अरण्य कांड में आता है रामचरितमानस में, वन में पहुंचे तो कहते हैं कि तुम पावक माह करहु निवासा, जब लग करहु निशाचर नासा। माया की सीता थी, सीता अग्नि में प्रवेश कर गई थी, पावक माने अग्नि होता, अग्नि में प्रवेश कर गई थी। माया की सीता रावण हरण करके ले गया था और जब वहाँ से लौट करके आते हैं तो विजय पा करके और आते हैं तो लोग खुशियाँ मनाते हैं। तो हम तो यही समझते हैं कि 500 वर्षों बाद आज वही दिन है। ये पूरे भारतवर्ष में सबके मन में यही उल्लास है और सबसे हम यही हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं कि कम से कम पांच दीपक घर के सामने जलाएं, नहीं अपने घर को साफ सफाई करें कि मालूम नहीं किसके घर में भगवान का चरण पड़ जाए, तो अपने घर को साफ सुथरा करके और राममय उस दिन रात्रि को जागरण जरूर करें। जो नहीं पढ़ सकते वो भी सीताराम का संकीर्तन करें, ये जरूर करें। आपके माध्यम से ये जरूर कहना चाहते हैं। और दूसरी बात कहते हैं, महाराज जी हमारे चित्रकूट से हैं, हम अयोध्या से, ये चित्रकूट से कहते हैं, चित्रकूट के घाट पर भय संतन की भीड़ और तुलसीदास चंदन घिसे तिलक करें रघुवीर। ये चित्रकूट से ब्रह्मचारी महाराज जी हैं।
महाराज जी आप क्या कहना चाहोगे?
हम तो यही कहना चाहते हैं कि ये पर्व जीवन में हमारे बहुत भाग्य का जी समय है कि जो हमारे जीवन में ये पर्व आया, ये बहुत उत्साह का और बहुत ही उसका जीवन है और काम है। भगवान राम इतने दिन वनवास में रहे, वो चौदह वर्ष के लिए गए, लेकिन यहाँ तो पाँच सौ साल से वनवास काट रहे हैं। वहाँ तो चलो कुछ नहीं था तो वन का छप्पर था, यहाँ तो वन का भी छप्पर नहीं था, ऐसे पड़े रहे। लेकिन बहुत खुशहाली की बात है कि भगवान हमारे अपने स्थान पे बैठने जा रहे हैं, अपने राजमहल में बैठने जा रहे हैं। तो जितना हो सके तो भगवान का 2000 इसमें जो बाईस चौबीस में बाईस तारीख है जनवरी की, इसमें जितना हो सके भगवान का नाम हर गृहस्थ हर इंसान को लेना चाहिए। अपने अपने घर के सामने चार पाँच पाँच दीपक तो ज़रूर अवश्य करके जलाने चाहिए।
हम तो ये मानते हैं कि प्रभु का बाईस तारीख को जन्म हुआ।
ये है बाईस जनवरी हमारा महापर्व के नाम से जाना जाएगा। ये दिन हमें हर साल ये इतिहास में एक लिखित होगा।
भाई चमत्कार।